नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हाजिर हम आप साथ एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को लेकर, यानी धरतीपुत्र किसान सीरीज में आपका स्वागत है। यानी फ्रेंड्स, आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं विषमबाहु त्रिभुजाकार खेत है तो इसका बंटवारा करना हो दो भागों में कैसे बांटें। तो बहुत सारे फ्रेंड्स ने कमेंट किया था कि सर इस पर वीडियो बनाइए, दो बराबर या तीन बराबर भागों में बांटना हो तो कैसे बांटेंगे, इस पर बताइए। त्रिभुजाकार खेत के संबंध की बात करें तो त्रिभुजाकार खेत से संबंधित लगभग हमने सात से आठ वीडियो प्रोवाइड कर रखा है जो कि त्रिभुजाकार खेत पर ही है, उसका बंटवारा से लेकर क्षेत्रफल तक का। तो आपको जाना है प्लेलिस्ट में धरतीपुत्र किसान सीरीज पे, वहाँ पे आपको ये वीडियो मिल जाएगा, सारी बात आपको वहाँ से मिलेगी। तो उसमें अगर धरतीपुत्र किसान सीरीज जो हमने ये चालू किया है, इसमें हमने आपको लगातार बहुत सारे जानकारी दी है खेतों से संबंधित, तो आप जाके सीरीज ज़रूर देखिएगा। बात करें त्रिभुजाकार खेत है, इसको एक बराबर, दो बराबर या तीन बराबर भागों में बांटना हो तो कैसे बांटे, इस पर हमने आपको वीडियो प्रोवाइड कर रखा है। bigha, एकड़, hectare क्या होता है, hectare के बारे में, bigha के बारे में पूरी जानकारी दी है। यानी एक bigha में कितना पक, कच्चा bigha, पक्का bigha होता है, कितना वर्ग मीटर, कितना वर्ग फुट, कितना hectare, तो सारा डिटेल आपको मिल जाएगा आपको प्ले लिस्ट में। तो यहाँ पे बात करेंगे विषमबाहु त्रिभुजा त्रिभुजाकार खेत का बंटवारा के बारे में। तो जैसा विषमबाहु त्रिभुज त्रिभुजाकार खेत क्या होता है, जिसकी लंबाई क्या होती हैं, तीनों बराबर नहीं होती हैं। जैसा कि यहाँ से इस मेड़ से इस मेड़ की लंबाई की बात करें तो हमने इक्यासी मीटर मापा है, यहाँ पे आपका पैंसठ मीटर है, यहाँ पे आपका छप्पन मीटर है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अगर बात करें इसका बंटवारा कैसे करें, तो सबसे पहले इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। क्षेत्रफल निकालने के लिए आपको क्या है, एक हीरोज का फार्मूला है, यानी हीरो का फार्मूला होता है, उस फार्मूले के माध्यम से आप इसका क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। जैसा कि अगर बात करें इन तीनों मेड़ों की लंबाई अगर जोड़ करके आधा कर दें तो इसका अर्ध परिमाप निकलेगा, और टोटल बात करें तो परिमाप निकलता है। तो और तीनों अगर हमने मेड़ों को जोड़ा तो ये निकल के आया आपका 202 मीटर। अब इसको हमने दो से भाग कर दिया तो अर्ध परिमाप निकला, यानी सेमी पेरीमीटर निकला। अब इस सेमी पेरी, सेमी पेरीमीटर का प्रयोग करेंगे हम इस फार्मूले में और वहाँ से हम इसका क्षेत्रफल निकालेंगे। जैसा कि विषमबाहु त्रिभुज का क्षेत्रफल की अगर बात करें तो अंडर रूट में S S minus A S minus B S minus C, जो कि इसका तीनों का आपस में गुणा होता है, और यस क्या है, अर्ध परिमाप है जो हमने यहाँ पे निकाला 101 मीटर आया है। ए क्या है, ए क्या है, भुजा की लंबाई यानी मेड़ की लंबाई है, यहाँ पे इक्यासी है, यहाँ पे पैंसठ है और यहाँ पे कितना है, छप्पन है। तो परिमाप में यानी अर्ध परिमाप में इसको घटा के गुणा कर देंगे और इसका वर्गमूल ले लेंगे, वहाँ से इसका क्षेत्रफल निकल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आ, अगर अर्ध परिमाप कितना है, 101 है, और 101 में हमने इक्यासी घटाया तो यहाँ पे 20 निकल के आया। वहीं अगर 101 में हमने यहाँ पे पैंसठ घटाया तो कितना निकल के आया है, यह है 36 निकल के आया है। वहीं अगर बात करें 101 में हमने छप्पन घटाया तो 45 निकल के आया। इन तीनों चारों का गुणा करेंगे और गुणा करने के बाद इसका वर्गमूल लेंगे। ठीक है, अगर बात करें गुणा करने के बाद वैल्यू कितनी आई है, जो कि बत्तीस लाख बहत्तर हज़ार चार सौ निकल के आया है टोटल गुणा करने के बाद। ठीक है, अब इसका वर्गमूल अगर लेते हैं तो वर्गमूल का मतलब आप समझ रहे होंगे, वर्गमूल का मतलब होता है कि अगर कोई भी अंडर रूट के अंदर है, यानी करणी के अंदर अगर चार लिखा है, इसको अगर हम गुणनखंड करें तो दो गुणित दो कर सकते हैं। इसका मतलब होता है वर्गमूल का मतलब दो में से एक को निकाल लेना। उसी प्रकार इसका अगर हमने वर्गमूल लिया तो ये आपका एक हज़ार आठ सौ आठ दशमलव नौ वर्ग मीटर आया टोटल क्षेत्रफल, यानी विषमबाहु त्रिभुजाकार खेत का क्षेत्रफल निकल के आया कितना, एक हज़ार आठ सौ आठ दशमलव नौ वर्ग मीटर। अब इसका देखें, अगर त्रिभुजाकार खेत है इसका तो एक विधि से और क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। और यहाँ पे अगर बात करें तो त्रिभुजाकार खेत का तो ये होता है आधार गुणित ऊंचाई बटे दो, ठीक है। तो यहाँ पे देखा जाए तो टोटल क्षेत्रफल ये निकला है, हमें यहाँ पे ऊंचाई निकालनी है। ऊंचाई का मतलब है अगर दो बराबर भागों में बांटना होगा तो इस प्रकार से हम एक ऊंचाई निकालेंगे, ठीक है। ऊंचाई निकालने के लिए आपको यहाँ पे फार्मूले का इस्तेमाल करना है। त्रिभुज त्रिभुज का फार्मूला जो होता है एक बटे दो आधार गुणित ऊंचाई, तो वहाँ पे हम ऊंचाई निकालेंगे। देखिए यहाँ पे ऊंचाई निकालने का मतलब यह है कि इसको हम दो बराबर भागों में बांटना चाहते हैं, ठीक है। दो बराबर भागों में बांटने के लिए हमको यहाँ से हमने यहाँ पे एक ऊंचाई काल्पनिक रेखा खींच दी है, जिससे हमें पता चलेगा कि ये लंबाई कितनी है, और इस लंबाई के पता करने के बाद ही हम इसका दो भागों में बांट पाएंगे, ठीक है। तो देखिए टोटल क्षेत्रफल में हमने दो का गुणा कर दिया, ये दर दो, दो का गुणा कर दिया और फिर हमने इक्यासी से भाग कर दिया, तो ये ऊंचाई निकल के आई जो कि आपका चौवालीस दशमलव छाछठ मीटर निकल के आएगी, ठीक है। कितना निकल के आएगी, चौवालीस दशमलव छाछठ मीटर। तो यहाँ पे ये टोटल लंबाई कितने निकल के आई है, ये है आपकी चौवालीस दशमलव छाछठ मीटर। अब इसको बांटेंगे दो बराबर भागों में। देखिए इसको बांटने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, सिंपल ये जैसा कि आपको दिख रहा है खेत, इसमें हमने एपी लंबाई देखी है, एक काल्पनिक रेखा ले लिया है, ठीक है। अब काल्पनिक रेखा का मतलब यह है कि इसको दो बराबर भागों में बांटना है। अगर खेत का क्षेत्रफल दो bigha है तो एक भाई को एक bigha मिलेगा और दूसरे भाई को भी एक bigha मिलेगा। तो यहाँ से अगर एक कोई काल्पनिक रेखा और खींच देते हैं तो ये एपी की लंबाई अगर हम निकाल लें तो जो कि ये बांटेगा क्षेत्रफल बराबर में, यानी एपी की लंबाई अगर हम जो मापेंगे, ट्रिक के माध्यम से बताऊंगा, जो कि आपको दो बराबर भागों में क्षेत्रफल को बांट देगा। अगर दो bigha है तो एक bigha ये हो जाएगा और एक bigha ये हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ये फार्मूला है, इसको याद कर लीजिएगा। एपी की लंबाई का मतलब हो गया ऊपर वाले भाग की लंबाई, यहाँ से ये जो हम काल्पनिक मेड़ खींचे हैं, यहाँ एपी की लंबाई कितनी है, इसका वर्ग करेंगे, बराबर कर देंगे ए कुल लंबाई, ए क्यू की लंबाई का वर्ग इनटू छोटे भाग का क्षेत्रफल। अब छोटे भाग का क्षेत्रफल की बात करें तो ये है आपका छोटा क्षेत्रफल, ठीक है, एक भाई का इसका क्षेत्रफल अब बटे कुल क्षेत्रफल, कुल क्षेत्रफल तो इसका एक बटे दो कर सकते हैं। यानी कुल क्षेत्रफल अगर बात करें, देखिए एक bigha ये है और एक bigha ये है, टोटल कितना हो गया, दो bigha. छोटे एक भाई को कितना मिलेगा, एक बटे दो, यानी दो बीघे में एक भाग मिलेगा, दो भाग में एक भाग पहले को, एक भाग दूसरे को, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से कर सकते हैं, यानी छोटा वाला क्षेत्रफल बटे क्या है, बड़ा क्षेत्रफल। तो यहाँ पे अनुपात ही यूज होगा। यहाँ पे आप अगर लिखते हैं, जैसा कि क्षेत्रफल अगर बात करें तो ये क्षेत्रफल आया है, इसको दो से भाग कर दीजिएगा तो यहाँ छोटे का क्षेत्रफल कितना हो गया, ये दो से भाग करने के बाद लिख दीजिएगा और बड़े वाले का क्षेत्रफल कितना है, ये है, तो इसको यहाँ पे लिख दीजिएगा। तो यहाँ पे काटेंगे तो दोनों वैल्यू क्या है, कट जाएगी, कट जाएगी तो एक बटे यहाँ पे दो ही आएगा, ठीक है। तो हमने डायरेक्ट एक दो से भाग कर दिया है। और ए क्यू की लंबाई है कितना, चौवालीस दशमलव छाछठ गुणे चौवालीस दशमलव छाछठ। तो जो भी लंबाई है उसको दो बार गुणा कर दीजिए, दो से भाग कर दीजिएगा और इसका फिर वर्गमूल निकाल लीजिएगा। तो हमने जब इसका गुणा किया तो यह आया एक हज़ार नौ सौ चौंसठ चौरानवे दशमलव इक्यावन बटे दो, ठीक है। तो इसका हमने अगर वर्गमूल भाग किया दो से तो नौ सौ सत्तानवे दशमलव पच्चीस आया। अब इसका वर्गमूल हमने लिया तो ये आपका इकतीस दशमलव सत्तावन मीटर आ गया। ये देखिए एपी की लंबाई, एपी की लंबाई कितना आई है, एपी की लंबाई आई है आपका, इसकी लंबाई कितनी आई है, इकतीस दशमलव सत्तावन। अब टोटल अगर बात करें तो एपी की, ए क्यू की लंबाई कितना है, चौवालीस दशमलव छाछठ है। तो सिंपली अगर आप पी क्यू के निकालना चाहते हैं, यहाँ से यहाँ से यहाँ तक अगर लंबाई निकालना चाहते हैं तो सिंपली कुछ नहीं है, यहाँ पे आपको चौवालीस दशमलव छाछठ में घटा देंगे तो ये आपका निकल के जाएगा तेरह दशमलव जीरो नौ, यानी पी क्यू की लंबाई आपका तेरह दशमलव नौ। सिंपली कुछ नहीं करना था, जब पहले आपने लंबाई यहाँ से यहाँ से ए से यहाँ पी तक की लंबाई आपको पता चल चुकी है, तो यहाँ से यहाँ तक मीटर में लंबाई आपको नाप लेना है और एक मेड़ यहाँ पे बना देना है जो कि बीसी के समांतर बनाना है, ठीक है। बीसी के समांतर बना देंगे तो आप आसानी से दो भागों में बढ़ जाएगा ये, ठीक है। यहाँ पे कुछ करना ही नहीं था आपको, आसानी से निकल के आ जाएगा, ठीक। दोनों भागों का क्षेत्रफल बराबर होगा और आपको लंबाई पता चल जाएगी कहाँ से आपको मेड़ बनाना है, आसानी से दो भागों में बढ़ जाएगा। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है जिससे आप मुझसे जुड़ सकते हैं। अगर कोई समस्या है जिससे आप पूछना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में नहीं पूछ रहे हैं तो आप पूछ सकते हैं, सतहत्तर जीरो अड़सठ सैंतालीस नौ सौ उन्नीस, ठीक है। इस पर आप मुझे कमेंट कर सकते हैं तो आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगा। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।